अस्सी के दशक में एक अभिनेत्री अचानक मशहूर हो गई थी, नाम था जैस्मिन धुन्ना, आपने उसे भुतहा फिल्म वीराना की चुडैल के किरदार में जरूर देखा होगा, सफेद नीली आखें, गोरा चिट्टा रंग और गजब की खूबसूरत, अस्सी के दशक मे शायद ही इतनी सुंदर एक्ट्रेस बॉलिवुड में रही होगी, फिर वह अचानक बॉलिवुड से गायब हो गई, लोगों ने उसके बारे में कई तरह की कहानिया बना दी, किसी ने कहा, जैस्मिन की मौत हो गई, तो कोई बोला, वह जॉर्डन में बस गई, किसी ने कहा राहुल नाम के आदमी से शादी कर ली, तो किसी ने खबर बताई, कि वह हर्याना में बस गई, मगड़ दोस्तों, ये सारी बातें जूटी है, वी राना की जैस्मिन जिन्दा है, चलिए हम बताते हैं, वह कहां है, और बॉलिवुड छोड़ते ही कैसे, उसका नसीब चमक जैस्मिन धुन्ना के नाम से बॉलिवुड में मशहूर हुई, मुंबई में पैदा हुई जैस्मिन अपने माबाप की इकलोती संतान थी, बचपन से ही एक्टिंग का शौक रखने वाली जैस्मिन को राज कपूर बहुत पसंद थे, वह स्कूल के नाटकों में खूब लिया करती, बाद में फिल्में देखने का शौक ही उसे हिंदी सिनेमा की ओर ले आया, सबसे खास बात है कि जैस्मिन को फिल्मों में आने के लिए स्ट्रगल नहीं करना पड़ा, 1977 उस दौर के मशहूर डाइरेक्टर एंडी कोठारी एक फिल्म बनाने जा रहे थे, विनोत से हो गई, 19-20 साल की खूबसूरत जैस्मिन में उनको मधुबाला की जलक दिखाई देने लगी, उन्होंने अपनी फिल्म में हिरोईन का ओफर दे दिया, पहली ही फिल्म वह भी विनोत खन्ना जैसे स्टार के साथ, जैस्मिन भला कैसे मना कर सकती थी, फौरन हां बोल दी और बन गई विनोत खन्ना की हिरोईन, 1989 में जैस्मिन की पहली फिल्म आई, सरकारी महमान पुलिस इंस्पेक्टर बने विनोत खन्ना और बंजारों की बेटी बिंदिया बनी जैस्मिन, फिल्म कुछ खास नहीं चल सकी और जैस्मिन को कोई फायदा नहीं हुआ, ये अलग विजेंद्र घाटकर के साथ फिल्म बनाने जा रहे थे, उन्होंने जैस्मिन को विजेंद्र की हिरोईन बना दिया, 1984 में फिल्म आई, डिवोर्स, ये फिल्म भी कुछ खास नहीं कर सकी, जैस्मिन को बॉलिवुड में उतरे 5 साल हो चुके थे, लेकिन खुबसूरत होने क बाद भी उनको कोई ओफर ही नहीं आ रहे थे, फिर एक दिन एक ऐसा ओफर आया, जिसने जैस्मिन की जिन्दगी बदल डाली, 1986 के आसपास की बात होगी, रामसे ब्रदर्स भूतहा फिल्म बनाने जा रहे थे, उनको एक ऐसी अभिनेत्री की तलाश थी, जो बहुत सुंद तो हो ही, बोल्ड सीन देने में भी परहेज न करे, वैसे रामसे की फिल्मों को उन दिनों सीक्रेट कहा जाता था, कोई बड़ी हिरोईन उनकी फिल्म में काम नहीं किया करती थी, इसी वजह से रामसे वाले नए नए चेहरों की तलाश में रहा करते थे, अचानक उनकी बीना सोचे समझे, हां कर दी, उननीस सौ अठासी में फिल्म आई वीराना, जैसमिन ने फिल्म में एक ऐसी लड़की का रोल किया, जिसके शरीर में आत्मा सवार रहती है, इस फिल्म ने उनका नसीब खोल डाला, जैसमिन ने भुताहा लड़की के रूप में ऐसी अदाका करते थे, इस फिल्म के बाद जैसमिन रातों रात, लोगों की पहली पसंद बन गई थी, मगर न जाने क्यों, उनका करियर उड़ान नहीं भर पा रहा था, 1990 में जीतेंद्र की एक फिल्म आई थी हातिमताई, इसमें एक परी के पल भर के रोल में वह नजर आई, उसके बाद वह अचानक गायब हो गई, किसी को नहीं पता था जैसमिन कहां गई, कुछ सालों तक जैसमिन धुन्ना की कोई खबर नहीं आई, तो पूरे कि वह देश छोड़ कर जॉर्डन चली गई, तीसरी खबर फैली कि उसने राहुल तुर्गनेव नाम के आदमी से शादी कर ली और हरियाना में रहने लगी, दोस्तों, ये सारी बातें जूठी हैं, जब रिसर्च की गई तो पता लगा कि जैसमिन की मौत नहीं हुई, वह ये था कि वह मुंबई के वर्सोवा में रहा करती थी, जैसमिन धुन्ना को ऐसा लगता था कि उसकी खूबसूरती को देख कर उसे बड़े-बड़े फिल्म मेकर्स अपनी फिल्म में हीरोईन बनाएंगे, मगर कई सालों के इंतजार के बाद भी उसे किसी मशहूर फिल्म म करने नहीं पूछा, यहां तक कि वीराना हिट होने के बाद भी उसे काम नहीं मिला, जैसमिन के करीबियों ने बताया था कि उनको काम न मिलने की वजह एक और अफवाह थी, कुछ लोगों ने उसके उभरते करियर से घबरा कर साजिश के तहत फैला दिया था कि कई डॉन उ बॉलिवुड छोड़ना उसका नसीब चमका गया, जैसमिन कुछ समय के लिए अमेरिका में रहने लगी, वहां उन्होंने अपना छोटा सा बिजनिस शुरू किया, बॉलिवुड न सही किस्मत ने यहां साथ दिया और देखते ही देखते जैसमिन का बिजनिस चल पड़ा, कुछी सालों में एक्ट्रेस का कारोबार करोडों रुपे का हो गया, छोटा बिजनिस बड़ा हो गया, जैसमिन सिनेमा को भूल गई और अपने बिजनिस को संभालने लग गई, वह मा के साथ मुंबई के वर्सोवा में रहा करती थी, लेकिन ज्यादा समय अमेरिका में ही इन दिनों भी जैसमिन अमेरिका और बंबई दोनों जगह आती जाती रहती है, इस खबर की पुष्टी दो बार की गई, पहली बार कुछ साल पहले रामसे ब्रदर्स ने जैसमिन के जिन्दा होने और मुंबई में रहने का खुलासा किया था, उन्होंने तो वीराना के सीक उनको लेने की बात तक कह दी थी, वहीं दूसरी बार पुष्टी वीराना में उनके हीरो रहे हेमंत बिरजे ने कर दी है, हाल ही में एक इंटरव्यू में हेमंत ने खुलासा किया कि जैसमिन अमेरिका में अपना बड़ा बिजनिस संभाल रही है, दोनों की अक्सर फोन पर बात होती रहती है, कुछ समय पहले ही जैसमिन से उनकी फोन पर बात हुई थी, बलकि मुंबई में, तो उसने हेमंत को मिलने के लिए भी बुला लिया था, लेकिन हेमंत वहां जा नहीं सके थे, उन्होंने खुलासा किया कि वह बहुत खुशहाल जिन्दगी जी रही है, औ ज्यादातर अमेरिका में ही रहती है, दोस्तों, आपको जैसमिन धुनना याद है, या भूल गए आपको वीराना फिल्म में उनकी अदाकारी कैसी लगी थी, क्या आपने उनकी सरकारी महमान या डिवोर्स फिल्म देखी है, हमें कमेंट में जरूर बताइएगा, ऐसी ही औ और स्टोरी को जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं